हम आदी सकती मावैशनों की कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं मावैशनों रूप में क्यूं आई ये हम बतलाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं हम आदी सकती मावैशनों की कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं मा वैशनो रूप में क्यूं आई ये हम बतलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते विगडे का तेता युग में बढ़े गया दैत्यों का आत्या चार होने लगी थी विजय धर्म की धर्म रहा था सभी देवताओं को थी फिर मा की आदाई सरस्वती लच्मी और काली मातीनों आई तीन देवियों ने मिलके कन्या का बनाया रूप ना देखा और नहीं सुना कभी ऐसा था स्वैरू हाथ जोड बोली कन्या है माता बतलाओ मुझे बनाने का परियोजन क्या है जदा समझाओ सभी देवता जैका रामाता का लगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा वेश्ण रूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का घां यहां बनते विगड़े का है पावन मा का घां यहां बनते विगड़े का तीनों माता बोली इक राजा रत ना सागर कन्या रूप में ले लो जनम तुम जाके उनके घर फिर कन्या ने तीनों के आदेश कमान किया राजा रत ना सागर के घर जाके जन्म लिया त्रिकुटा और वैश नभी उस कन्या का नाम पड़ा अदबुत कन्या जन्मी राजा प्रसन हुआ है बड़ा यग्य हवन भी करता राजा और कभी करे सिकार खेल खेल में राजा ने कई पसुपच्छी दिये मार सौक में कई निर्दोस प्राडी मारे जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं आवेश रूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धाहां यह बनते विगडे का है पावन मा का धाहां यह बनते विगडे का सौक पिता का वैजन भी को जो रास नहीं आया क्यों करते वध निर दोसों का पिता को समझाया अगर आप ना दे सकते हो निर जीवों को प्राण किस हक से फिर आप हो लेते इन जीवों की जाण बेटी के जो सुने विचार वो हर सित बड़ा हुआ वैशन धर्म का उस दिन से धर्ती पे जन्म हुआ किसी कवधना करना राजा हुक्म सुनाते है पावन कथा सुनाते है मा वैशन रूप में क्यों माई ये हम बतलाते है है पावन मा का घाम यहां बनते विगड़े का है पावन मा का घाम यहां बनते विगड़े का फिर भगती के मार्ग पे कन्या का मन आया करना है मुझको तब माता पिता को समझाया सुनकर बेटी के मचनों को माता हुई बेचै बिना तुमारे बेटी हमारे कटे नहीं दिन रहे घोर तपस्या जंगल में तुम कैसे कर पाओगी देख के नर्भक्षी पसों को बेटी डर जाओगी घबराओ ना माता मुझको दे दो आशिरवार पर योजन इस धरती पर आने का मुझे है यार ना चाहते हुए मात पिता अग्या दे जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा विश्ण रूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते विगडे का है पावन मा का धां यहां बनते विगडे का मात पिता की आग्या लेकर वन को किया प्रस्थान सागर तट पर जाकर करने लगी प्रभू का ध्यान अनजल उसने त्याग दिया छोड़े संसार के कान घोर तपस्या करने लगी वो रटे राम ही रान राम लखन सीता के खोज में सागर तट आए देख के कन्या की भगती को मन में हर साए क्या चाहती हो है कन्या तुम मुझे को बतलाओ बोली अरधा गिनी रूप में मुझे को अपनाओ इस युग में पतनी मेरी सीता राम बताते है पावन कथा सुनाते है मावेश्ण रूप में क्यूं माई ये हम बतलाते है है पावन मा का धा यहां बनते बिगडे का है पावन मा का धां यहां बनते विगड़ेगा बोले राम है गन्या तुम्हारा अपना हो बेकार कल युग में जब कल की रूप कलेंगे हम मोता फिर तुमको अरधांगीनी रूप में हम तो अपनाएंगे इच्छा पूरन होंगी कल की रूप में जब आएंगे त्रिकूट पर बत पर जाकर तब तक तुम वास करो भगतों का उद्धार करो दुष्टों का नास करो वहां वैश्णो देवी नाम से तुम चानी जाओगी सकल स्रिष्ट में हे कन्या तुम ख्याती पाओगी राम प्रभू फिर त्रिकूटा को ये वर दे जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं आवे शुरूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़े का सिरी राम के आग्यां का मा पालन है करती वैश्नो देवी रूप में माता सब के दुख हरती स्रंथा भावस जो भी आता है इनके दरबार सारे कश्ट हरे माता और खुसियां मिले अपार तीनो रूप में यहां बिराजे जग की रखवाली मात सारदा महालक्चमी और महाकाली जिन भगतों को होता वैश्नो माता पे विस्वात नहीं तूटने देती माता बेटों की कुई आत कभी तुदर सन करने भक्त लाखो आते हैं मावन कथा सुनाते हैं मा वैश्नो रूप में क्यूं आई ये हम मतलाते हैं है पावन मा का धान यहां बनते बिगडे का है पावन मा का धान यहां बनते बिगडे का कट्रा से कुछ ही दूरी परहन साली इक गां माता का एक भक्त हुआ था जिसका स्रीधर ना माता के चर्णों में उसकी ऐसी लगी लागन छोटी छोटी कन्याओं का करता था पूजन गंगा जल से कन्याओं के पहरों को धोता करवाता भोजन उनको चाहे खुद भूखा सोता अतिनिर्धन हो कर भी सबका करता था सम्मा एक ही चिंता थी उसको ना थी कोई संता माता के चर्णों में नित अर्दास लगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मावे शुरूप में क्यों आई ये आम मतलाते हैं है पावन मा का थाहां यहां बनते विगड़े का बक्त सिरी धर के मन में फिर एक दिन उठा सवां भगती में क्या दोस है मेरी करती नहीं खयार क्यों नहीं देती दर्सन मुझे को ये तो बतलाओ सच्चा दास तुम्हारा हूं मा मुझे को अपनाओ बोला सीस्त जुका कर मैंने अब मन में ठानी जब तक दर्सन ना दोगी ना खाऊं अनपानी रोज की तरहा किया उन्होंने फिर कन्या पूजन कन्या रूप में माता के उनको हो गए दर्सन हाथ जोड कर कन्या से कुछ पूछन चाहत है पावन कथा सुनाते है आवेश रूप में क्यूं आई ये हम बतलाते है है पावन मा का धां यह बनते बिगड़े का है पावन मा का धां यह बनते बिगड़े का कौन अलो किक सकती है ये ना वो पहचाने करते प्रस्न इससे पहले खुद ही लगी बतलाने है मेरा आदेश की सारा गाओं को बुलवाओ मेरे नाम से कुटिया में भंडारा लगवाओ जो भी मिलता जाए उसको दे दे ना न्योता भोजन करवाने से बड़ा कोई पुन्य नहीं होता मन ही मन सोचे स्रीधर ये कैसे हो पाएगा छोटी सी कुटिया में कैसे सारा गाओं आएगा अति निर्धन ते स्रीधर चिन्ता में बढ़ जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा वेश्ण रूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का ए जगजननी माता तुम ही रखना मेरी लाज कठिन परिच्छा है मेरी मुझे को लगता है याज घर घर जा करनी मंत्रड वो सब को दे आया भैरोनात का डेरा भी था रस्ते में पाया हाथ जोड कर बोला कल भंडारा लगवाऊंगा सारे गाओं के संग आपको भूजन करवाऊंगा बोले भैरोनात है स्रीधर क्या तुमने पाया फूटी कोडी नहीं है कैसे भंडारा लाया उस कन्या के बारे में स्रीधर बतलाते है पावन कथा सुनाते है मा वेश्ण रूप में क्यों माई ये हम मतलाते है है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का सुन स्रीधर की बात अचंभित भैरो बड़ा हुआ गोरखनाथ गुरू को सारी बात बताने लगा बोले गोरखनाथ की देखे कौन है वो गन्या करते हमको त्रिप्त अभी तक कोई नहीं जन्मा अपने सिस्यों संग हम स्रीधर के घर में जाएंगे देखते हैं वो कैसे हमको भोजन करवाएंगे भैरो और गोरख अपने सब चेलों संग आएं बने हचपन भोग देखके वो तो चकराएं कुटिया उतनी बढ़ जाती जितने जन आते हैं मावन कथा सुनाते हैं मावेश्ण रूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का देखा के एक कन्या सबको भोजन रही खिला ना साधारन कन्या ये मन में संदेह हुआ बोले गुरु से भैरो इसका लेना पड़े उत्हान है साधारन कन्या कोई मैं नहीं सकता मान बोले भैरो कन्या से ये भोजन नहीं है खास पीने को हम चाहिए मदिरा और खाने को मास कन्या बोली है भैरो क्या तुमको नहीं विवेक ये है वैश्नो भंडारा क्या नहीं रहे तुम देख फिर भैरो कन्या का हाथ पकड़ना चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं मावे शुरूप में क्यों आई ये हम बतिलाते हैं है पावन माता धां यहां बनते बिगडे का हाथ पकड़ना चाहां कन्या हो गई अंतर ध्यान पर अपने तप पे भी था भैरों को बड़ा अभिमान गर्ब जून की गुफा में माता फिर जा कर गई पैठ खोज निकालूंगा मैं तुमको भैरो रहा थाए गुफा के द्वार पे एक साधू ने भैरों को समझाया लोट जवाप इस भैरों वर नाकाल तेरा है आया क्रोध में भरके भैरों ने उस साधू को दुदकारा क्या मुझे को तुम नहीं जानते भैरों नाम हमारा करते काम है पूरा जो जिद पे अण जाते हैं मावन कथा सुनाते हैं मावे शोरूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते रिगड़े का है भैरों नात ने उस साधू की बात नहीं मानी यहां बनते रिगड़े का करके घुस गया गुफा में वो भैरों अभिमानी माता को आभास हुआ अपना तिर सूल उठाया गुफा के पिछले भाग में जाकर रस्ता एक बनाया कहां गई वो कन्या भैरों होने लगा बेचैं जब तक भेद नहीं जानूंगा आयन मुझे को चैर त्रिकूट परबत की गुफा में वित्त मान थी मां कहां छुपेगी कन्या तेरा पीछा चोडू ना लांगुर वीर को पहरे पे फिर भैरों पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा वैश्न रूप में क्यों आई ये हम मतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते विगडे का है पावन मा का धां यहां बनते विगडे का लांगुर वीर को फिर भैरों ने युद्ध के लिलल कारा कहां थे पीछे हटने वाले दिया जवाब करारा लेकिन लांगुर वीर में भैरों पढ़ने लगे भारी क्रोध में भरके आ गई माता अश्ट भुजा धारी वध करने को भैरों का माता हो गई मजबूर काट दिया सर भैरों नात का गिरा वो जाके दूँ भैरों को अपनी गलती का फिर आवास हुआ किये कराए तपका मेरे माता नास हुआ माता से बिंती करके वो माफी चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा वेश्न रूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते विगडे का है पावन मा का धां यहां बनते विगडे का करुडा मई मात ने फिर भैरों को माफ किया भूल को कर दिया माफ तेरी मैंने इंसाफ किया हे भैरों ये तब तेरा यू व्यर्थ न जाएगा जो मेरे दर्सन करेगा वो तेरे दर भी आएगा माने जाए मेरे दर्सन तेरे विना अधोरे मेरे बातेर दर पे आए तब ही वो होंगे पूरे इसलिए जो भक्त वैशनों द्वार पे आते हैं माता के दर्सन कर भैरों मंदिर जाते हैं जोर जोर से जायकारा माता का लगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा वेशो रूप में क्यों आई ये हम बतिलाते हैं है पावन मा का धाँ यहां बनते विगडे का सपने में आकर मौने स्रीधर को दिया वर्दा चार पुत्रों की घर में तेरे हो जाए संता युगों युगों तक पूजा मेरी तेरा वंस करेगा ना ही रहोगे निर्धन तुम ऐसा भंडार भरेगा माता के वचनों को सुनकर स्रीधर धन्य हुए सब इच्छाएं हो गई पूरी अतिप्रैसन हुए सबसे अब तक स्रीधर वंस ही करता मा की पूजा वैशनों धाम सा इस दुनिया में धाम नहीं है दूजा हो जी सुरेस और टीयस पाल तुसीस जुकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा वैशनों रूप में क्यों आई ये हम बतिलाते हैं है पावन माता धां यहां बनते बिगडे का